हेलो गाइस, मैं हूं आपके साथ वर्षा राय और मेरे साथ है मेरी सहयोगी, और आप सभी का स्वागत है एबीपी लाइव पर।
वंशिका शर्मा।
वंशिका, आ गए हैं हम ढेर सारी गॉसिप और मस्ती लेकर। 9 बजे देखा कि नहीं एपिसोड?
बिल्कुल देखा, और यहाँ पर तो contestants के इतने अलग-अलग रूप दिख रहे हैं। किसी की एंट्री इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी तो किसी की थोड़ी सी फीकी भी पड़ती हुई दिखी हमें।
अभी तक ना वो मसाला नहीं दिखने को मिला। अभी सब मुझे लगता है एक दूसरे को टेस्ट कर रहे हैं, माइंड गेम खेल रहे हैं, परख रहे हैं, क्योंकि पहला पहला दिन है, अचानक से थोड़ी पता चल जाएगा कि कौन फ्लिप मारने वाला है, कौन मुंह पे कुछ और है, पीठ पीछे कुछ और है।
हाँ हाँ
धीरे धीरे टाइम आएगा,
हाँ, वो धीरे धीरे अपनी अपनी पर्सनालिटीज लाएंगे ना, फ्लिपर और गेम चेंजर।
उसमें देखने में बहुत मजा आने वाला। लेकिन यार एक चीज मुझे लगता है जो हम बहुत पहले से डिस्कस कर रहे थे कि बिग बॉस के अंदर अब फोन है।
Phone.
मतलब ये जो चीजें अभी तक जो चली आ रही थी, आज तक बिग बॉस में ऐसा नहीं हुआ है।
इनफैक्ट हमेशा मना किया गया है कि कोई भी बाहर की इंफॉर्मेशन अंदर नहीं आएगी।
कोई अगर घर वालों से मिलने भी आता था तो आपको पहले ही बता दिया जाता था कि प्लीज उन्हें कोई इन्फॉर्मेशन मत दीजिएगा। आप 3-4 महीने तक फोन के बिना, लेकिन इस बार उनकी ये ख्वाहिश पूरी तो हुई है लेकिन आधी अधूरी। फोन तो है लेकिन उसमें सिर्फ है बीबी चैट, वाईफाई है, आप लेकिन और किसी ऐप का इस्तेमाल नहीं कर सकते, लेकिन और साथ ही फोन की सेटिंग से कोई छेड़छाड़ नहीं कर सकते। वंशिका, तू रह लेती ऐसे?
यार देखो, टू बी ऑनेस्ट फोन के बिना मैं तो नहीं रह पाती। और I mean के कुछ ऐसे contestants हैं कि जिन्होंने बोला है कि हाँ हमें फ़ोन की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन वो यहाँ पहुँचे हैं फ़ोन की वजह से ही पहुँचे हैं। ऑफ कोर्स फ़ोन देके खुश बहुत हुए होंगे।
<laughs> अच्छा, समझ गए आप किसकी बात कर रही हैं।
<laughs>
अच्छा, कल के एपिसोड में एक और चीज मुझे जो मैं देखना चाहती थी वो था अनिल कपूर की होस्टिंग, वो कैसा करते हैं।
हम्म।
लेकिन मुझे थोड़ा डिफरेंस दिखाई दिया।
हाँ
सलमान खान जब थे ना, वो स्टेज में किसी को भाव नहीं देते थे, किसी कंटेस्टेंट को आता था हाँ हाँ ठीक है आप घर के अंदर जाइए, अपना ख्याल रखिएगा, बस ये।
हाँ
लेकिन अनिल कपूर मुझे जैसे सना सुल्तान जब आई स्टेज पर, इतनी उर्दू, इतनी तारीफें उर्दू में कि क्या चल रहा है समझ ही नहीं आ रहा था कि अनिल कपूर ऐसा क्यों कह रहे हैं।
हाँ, तारीफ, तारीफों के पुल। हाँ।
तो ये मुझे थोड़ा अटपटा लगा, लेकिन बाकी सब कुछ नॉर्मल था।
हम्म।
एक जो ट्विस्ट आया वो है कि अब घर में बिग बॉस का एक खबरी होगा, और वो भी अनिल कपूर ने जिम्मेदारी दी अपनी खासम खास सना को।
सना को।
और सना को अनिल कपूर ने कहा कि देखिए आपको जनता के लिए ये काम करना है, आप घर में तो रहेंगी लेकिन घर की सारी खबर आपको हम तक पहुंचानी है और हम आपको बाहर की खबर देंगे। तो ये कुछ नया देखने को मिल रहा है?
मेरे ख्याल से जब बाहर की खबरें जो एक कंटेस्टेंट को पता लगेंगी, उसके बाद उसके जो रिएक्शंस होंगे ना, वो भी देखने वाले होने वाले हैं।
मुझे लगता है उसे तो पूरा गेम जो है ना वो पहले से पता चल जाएगा कि अच्छा ये थोड़ा उड़ रहा है, लोग इसे पसंद कर रहे हैं, इसको टारगेट करना चाहिए, इसको नीचे आने लगा।
हाँ, इसको नीचे लेके आने का टाइम आ गया है। <laughs>
लेकिन हाँ, इसके भी अपने प्रोन्स एंड कॉन्स हैं।
हाँ, डेफिनेटली।
सना, जब घर वालों को, हमें तो पहले लगा था कि सिर्फ सना सुल्तान को ही मोबाइल मिलेगा और ऐसा टास्क होगा, यहां तक हमें क्लैरिटी हो गई थी।
हाँ।
लेकिन जैसे ही एपिसोड आगे बढ़ा तो उसमें एक और ट्विस्ट बिग बॉस लाते हैं कि घर में जितने भी 16 कंटेस्टेंट हैं सबको फोन पकड़ा देते हैं और सबको सेटिंग समझा के, एक एक सदस्य को सेटिंग समझा के सबको फोन पकड़ा देते हैं। उसमें भी बिग बॉस कहते हैं कि आप में से एक खबरी है, लेकिन मैंने आप सभी को फोन दे रखा है, तो काम तो चीजें आती ही रहेंगी। लेकिन सना सुल्तान को कहा कि आप मेरी खबरी हैं, अगर आप दर्शकों को एंटरटेन नहीं कर पाई, अगर आपसे हमें फायदा नहीं हुआ तो खबरी कोई और बन जाएगा।
और उसके साथ पावर भी चली जाएंगी सना की।
बिल्कुल, सना को इम्यूनिटी पावर उसके हाथों से निकल जाएगी, बहुत लॉस हो सकता है। तो मुझे लगता है कि सना को ये पहला वीक तो जबरदस्त खेलना चाहिए, वरना बहुत मुश्किल हो सकती है।
गेम बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा उसके लिए। प्लस दूसरी बात ये भी है कि सना की तो हम बात करते ही रहेंगे, लेकिन ये जो बाकी contestants को फोन मिला है और इसमें ये बीबी चैट वाला जो सीन है ना, इतना तो श्योर है कि इससे लड़ाइयाँ डबल हो जाएंगी। वो देखने के लिए मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ।
क्योंकि इस बार जब बिग बॉस का सेटअप सब कुछ तैयार हो रहा था तो बार बार खबरों में आ रहा था कि मोबाइल होगा, एआई का इस्तेमाल इस बार घर में करेंगे। तो ये टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना ना पहले से एक क्यूरियोसिटी आ जाती है कि यार इस बार ये कैसे होगा, क्योंकि आपको बाहर की इंफॉर्मेशन देनी नहीं है, आपको कुछ बताना नहीं है, उन लोगों को अपने घर वालों से दूर रखना है, कुछ भी पता नहीं चलना चाहिए।
हाँ।
बिग बॉस के घर में 2 दिन पहले से सब कुछ ऐसा हो जाता है कि उन्हें हम उनसे डिस्कनेक्ट हो जाते हैं। और इस बार घर के अंदर फोन, कोई शरारतीपन भी कर सकता है क्या, क्योंकि देखो सबके एक पासकोड भी दिए गए हैं।
हाँ।
बिग बॉस ने कहा है कि ये पासवर्ड आप किसी को नहीं बताइएगा, लेकिन क्या आगे चलकर टीम अप होकर क्या खेलने की कोशिश की जाती है?
अरे टीम अप तो एक डिफरेंट चीज है। मान लो अभी मैं ऐसे फोन चला रही हूँ, पीछे से कोई मेरा पासवर्ड देख ले, कुछ भी हो सकता है।
एग्जैक्टली, <laughs> कुछ भी हो सकता है, तो वो बहुत मजेदार चीज है।
<laughs>
अच्छा, आप कंटेस्टेंट के बारे में बात कर लेते हैं जल्दी से।
हाँ।
पहले तो मैं आपसे ही पूछ लेती हूँ, आपने पहला एपिसोड तो देख लिया है, ये बताइए आपका फेवरेट कंटेस्टेंट कौन निकला?
देखो फेवरेट की तो बात हम अभी तो ऐसे जज नहीं कर सकते, हालांकि हम लोग पहले से देखते आए हैं कि कौन कैसा कौन कैसा नहीं है, लेकिन
लेकिन फिर भी वो नहीं होता पहले पहले नजर में आपको लगा कि यार इस बंदे में तो दम है या इस बंदी में दम है।
यार देखो मेरे हिसाब से ये जो पॉलमी है ये एक स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी है। जैसे कि मैंने इसके कुछ ना टीवी सीरियल्स भी देखे हैं, अगर ये अपनी वो वाली पर्सनालिटी बाहर लेके आ जाती है ना, तो मेरे ख्याल से ये जो और ज़्यादा फेमस लोग हैं जैसे कि लव we all know, तो उन्हें शायद टक्कर दे सकती है ये।
मेरी अगर बात करोगे कि मुझे जो सुलझा और मुझे लगता है कि वो कम बोल के शातिर अंदाज में इस बार ट्रॉफी ले जा सकता है, तो वो है नेजी। रैपर हैं, जाने माने रैपर हैं, अंडरग्राउंड हो जाते हैं, जैसे ही फेम मिलता है फिर वो अंडरग्राउंड हो जाते हैं और एक बार फिर से आए हैं और जब आते हैं तो धमाल मचाते हैं।
ये तो है।
मतलब गाने से लेकर एंटरटेनमेंट से लेकर उनकी बात ही कुछ अलग है। और इस बार जो हमारे एंकर दीपक चौरसिया भी वहां पर गए हुए हैं, हमारी इंडस्ट्री से हैं वो, उन्होंने भी ये बात कही कि वो शख्स जो नेजी है वो कम बोलता है लेकिन बहुत समझदारी के साथ बोलता है, वो शब्दों के मायने जानता है।
जी। हाँ,
तो ये कमेंट उन्होंने किया और वो इतने बड़े हैं तो उन्होंने कुछ सोच समझ कर ही परखा होगा।
अक्सर जो कम बोलते हैं ना, ऐसा माना जाता है कि उनका ब्रेन उतना ज्यादा काम कर रहा होता है उस टाइम पे, तो दिमाग।
एग्जैक्टली। और जब से नेजी स्टेज पर आया ना, तो आपकी जो फेवरेट कंटेस्टेंट आपने बोला है पौलमी दास उनके साथ आई थी, तो नेजी बस चुपचाप से सुन रहा था, देख रहा था।
हाँ ठीक है, तुम कर लो पहले <laughs> फिर मैं करता हूँ।
<laughs> हाँ तुम कर लो, मेरा आएगा टाइम, मेरा टाइम आएगा।
हाँ।
ओके, नेक्स्ट है नीरज गोयत। मैं बता रही हूँ आज तक जितने भी मैंने बॉक्सर्स देखे हैं, इतना फ्रैंक प्रैंक करने वाला बॉक्सर कैंडिडेट मैंने आज तक नहीं देखा।
कैंडिड।
वो बंदे ने ना, वो जैसे आया मुझे लगा कि 2-4 लेफ्ट एंड राइट करेगा, मुक्के मारेगा, अनिल सर से बात करेगा और वो चला जाएगा, पर ऐसा हुआ नहीं।
हाँ।
ऐसा लग रहा था कि वो स्टेज से जाए ना, अनिल कपूर के साथ और मस्ती करे, और उसकी जो अंग्रेजी है, इंग्लिश जैसे वो बोलता है, अपनी बात समझाने की कोशिश करता है, वो माइंड ब्लोइंग है। तो ये जो छवि वो लेकर आया ना कि आप सोचते होंगे कि बॉक्सर से मिले ना, वो काफी खड़ूस और ताकतवर होते हैं, उनके पास मत जाइए, लेकिन this is something else.
वो उसकी पर्सनालिटी और एक डिफरेंट पर्सनालिटी दिखी है सबको, और मेरे ख्याल से लोगों को वो पसंद भी काफी आने वाली है, जैसे हमें तो ऑलरेडी आ ही रही है।
काफी काफी ज्यादा।
हाँ।
अभी मेरा फेवरेट तो वही चल रहे हैं।
अच्छा, दूसरी चीज ये बताओ, ये मलिक फैमिली का क्या है?
<laughs> देखिए मलिक फैमिली की जो एंट्री हुई है वो भी काफी धांसू अंदाज में, अलग अंदाज में हुआ है और थोड़ा इमोशनल भी रहा, जिसमें जब उनसे उनके पास्ट लाइफ के बारे में पूछते हैं तो पायल रो देती है और कहती है कि लोगों को हंसी तो आती है ये जानने में कि चलो इसे 6 दिन का प्यार था शादी हो गई, उसे 7 दिन का प्यार था शादी हो गई, लेकिन इसके पीछे बहुत ही एक स्टोरी है, बहुत ही इमोशनल स्टोरी है, सब कुछ तबाह हो गया था और फिर से इन लोगों ने शुरू की।
<laughs> बहुत तगड़ी। डेफिनेटली।
लेकिन यहाँ पे मुझे उनके लिए थोड़ी मुश्किलें लग रही हैं, क्योंकि कहते हैं ना कि बाहर से कोई साथ आ रहा है, तीनों साथ है, एक दूसरे को नॉमिनेट तो नहीं करेंगे, एक दूसरे को हद तक बचाने की कोशिश करेंगे, और शायद अगर बिग बॉस ने कहा कि ये मत बताना, शायद वो भी इंफॉर्मेशन एक दूसरे को दे दें। तो जितने भी बाकी कंटेस्टेंट हैं सबके निगाहों में वो तो आ चुके हैं कि यार ये तो साथ में आया ना, तो इसका मुझे लगता है कि इनको बेनिफिट नहीं मिलेगा, नुकसान ही नुकसान होने वाला है। तो यहाँ पे थोड़े शातिर अंदाज में अरमान को खेलना पड़ेगा। अभी ऐसा लग रहा था कि घर में जाएंगे तो तीनों साथ में चिपके रहेंगे, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं था।
हाँ।
जहां कृतिका और पायल अपना किचन में व्यस्त थी, लोगों को खिला पिला रही हैं, वैसे अरमान कहीं साइड में बैठकर अपना गेम बना रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो ऐसा सबके अभी इंडिविजुअल पर्सनालिटी ना निखर के आ रही है वंशिका।
मेरे ख्याल से लोग ना चाहते भी वही थे कि इन तीनों को एक बार थोड़े थोड़े टाइम के लिए ही अलग अलग देखना, क्योंकि हमेशा साथ ही देखा है। कौन अंदर से लाइक किसकी इंडिविजुअल पर्सनालिटी क्या है, अब वो सामने आ रही है धीरे धीरे।
तो लगता है कि गेम में ये लोग बने रहेंगे, कब तक बने रहेंगे, ऑडियंस कितना प्यार दिखाती है और कितना ये लोग एंटरटेन कर पाते हैं, उसके हिसाब से आगे की बात करेंगे।
हम्म।
फिर है शिवानी कुमारी। अरे शिवानी कुमारी ने मनीषा रानी की याद दिला दी। बिल्कुल ऐसा पहले तो कह रहे थे कि ये तो मनीषा रानी की तरह ही स्टंटबाजी करेंगी, वैसे ही अपनी छाप छोड़ेंगी, लेकिन वो बहुत अलग है।
हाँ।
वो भी बिहार से है, वो स्टाइल पूरी तरह से अलग है।
हाँ, उसका स्टाइल डिफरेंट है। हम्म।
और अपना जो उन्होंने बैकग्राउंड जिस तरह से बताया कि फादर नहीं है, घर में 4 लड़कियां हैं, लोगों की कैसे उनके घर पर नजर रहती थी, ये सब वो गुजरी है इन सब चीजों से, और बहुत ही एक्चुअल उन्होंने अपने लिए स्टैंड लिया और चीजें यहाँ तक उनकी जो पहुंची है बहुत शानदार तरीके से।
मेरे ख्याल से लोग ना उनसे इमोशनली भी बहुत ज्यादा कनेक्ट हुए हैं उनकी स्टोरी सुनने के बाद।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
हम्म।
और उनका एक अपना अलग स्टाइल है, तो सबको मुझे लगता है ये बंदी एंड तक एंटरटेन करके छोड़ेगी।
हाँ, ये तो है। मेरे ख्याल से उसको सिर्फ मनीषा रानी से कंपेयर करना ठीक नहीं होगा।
हाँ, लास्ट तक मुझे लगता है एक वीक कंप्लीट हो जाने के बाद सब शिवानी कुमारी से ही उसको जानेंगे।
हाँ। हाँ।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, विशाल पांडे हैं। विशाल पांडे इतना तो नहीं चमके हैं, लेकिन हाँ ठीक है, नजर आ रहे हैं।
हाँ।
दीपक चौरसिया मैंने आपको बताया ही, sir all the very best. उनके पैर में भी चोट लगी हुई है, वो बहुत अनकंफर्टेबल थे चलने में, लेकिन और कह रहे थे कि मैं बोझ बनकर घर में आया हूँ, जब बिग बॉस ने उन्हें समझाया कि ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है।
हाँ, ऐसा नहीं है।
तो दीपक जी भी अपना अच्छा गेम खेल रहे हैं, सबको परख रहे हैं, सबसे सीनियर मोस्ट घर में अब वही है, तो बहुत अच्छा गेम खेल रहे हैं।
वड़ा पाव गर्ल।
चंद्रिका दीक्षित,
<laughs>
देखिए वड़ा पाव गर्ल मुझे बहुत ही सुलझी लगी, और ये जो लोग घर के अंदर भी उनसे पूछने की कोशिश करें कि आपको ही सिर्फ सड़क पर क्यों टारगेट किया जा रहा था, तो बहुत ही इत्मीनान से आराम से उसका आंसर भी जवाब भी दे रही हैं।
हाँ। हम्म।
जो चंद्रिका दीक्षित मुझे लगता है कि वो भी शांत रहती हैं और ऐसी अगर बने रहेंगी तो अच्छा खेल जाएंगी, अगर किसी से मैन्युपुलेट ना हो, किसी के बातों में ना आ जाए, क्योंकि थोड़ी वो सॉफ्ट हार्टेड भी मुझे लगी।
हाँ, ये बात तो एकदम ठीक है। हम्म।
मेरे ख्याल से इस सब के अलावा सुलझी ये सब तो ठीक है, लेकिन मेरे को ना दो वड़ा पाव गर्ल वाला उसका स्टाइल देखना है डेफिनेटली बिग बॉस में।
मैं तो पहले दिन ही जब रसोई में सब घुसे मैं ढूंढ रही थी वड़ा पाव बन रहा है कि नहीं,
<chuckles> हाँ, कि पहले दिन हमें यही लगा था सबको आज वड़ा पाव पार्टी तो मिलने वाली है।
लेकिन कहीं कृतिका और पायल जब खाना बना रही थी तब वड़ा पाव गर्ल ने एक चीज कही भी कि कल मैं आपको ये खिलाऊंगी, तो मुझे लगता है सब पहले तो ये नजर रख रहे हैं कि ये खिलाने क्या जा रही है। आगे चलते हैं, लव कटारिया।
लव कटारिया।
लव कटारिया से तो एक ही मैं विनती करूंगी कि देखिए एलविश बनने की कोशिश मत करिए। आपके हाव भाव, एक्शन सब कुछ ऐसा लग रहा है, इवन आवाज तक कि आपने एलविश की पूरी कॉपी करके आए हो। आप वो मत करिए। आप जिस तरह से लोगों का प्रैंक करने की या उनके साथ बदतमीजी या ओवर फ्रेंडली होने की कोशिश कर रहे हैं, मुझे लगता है आगे चलकर आपको बहुत दिक्कत होगी, क्योंकि बिग बॉस आपको कहीं ना कहीं नोटिस कर चुके हैं। इसलिए जब कन्फेशन रूम में बिग बॉस ने उन्हें बुलाया था तो चुटकी ली थी उनकी अच्छी खासी, तो हाँ बिना बोले बात कह दी थी।
हाँ, बिना बोले बात कह दी थी। <chuckles>
तो लव कटारिया से तो एक ही उम्मीद है कि भाई अपने स्टाइल में आप रहिए। यहाँ पे सिस्टम 2.0 लाने की नहीं जरूरत है, वो हो गया, वो एपिसोड कंप्लीट, वो विनर घोषित। अगर आपको बने रहना है गेम में तो हम लव कटारिया को देखना चाहेंगे। नेक्स्ट है रणवीर शौर्य।
रणवीर।
रणवीर शौर्य अभी शांत मिजाज के हैं, लोगों को परखने की कोशिश कर रहे हैं और शायद उन्होंने भी एक बहुत बढ़िया टॉपिक उठाया है। देखिए फिल्म इंडस्ट्री में अब इतना क्राउड हो चुका है, इतने लोग आ चुके हैं, ऐसे हुनरबाज एक्टर एक्ट्रेस को काम ही नहीं मिल रहा है। और उन्होंने ये बात कही जब उनसे शिवानी ने ही पूछा कि आप सर क्या करते हैं, तो इतने फिल्मों में उन्होंने काम किया है और अभी उनको फिलहाल चीज़ें नहीं मिल पा रही, कोई मूवी नहीं मिल पा रही, टीवी सीरियल नहीं मिल पा रहा, और अब उन्होंने कहा कि अगर मेरे पास काम होता तो मैं यहाँ नहीं आता। तो उन्हें इस प्लेटफॉर्म की ज़रूरत थी और अच्छा खासा ये यूटिलाइज करे। ऐसे ही एक्टर एक्ट्रेस जिनको काम नहीं मिल रहा है और इंडस्ट्री में इतने टाइम से चले आ रहे हैं फिर भी उन्हें काम नहीं मिल रहा है, उनके लिए मुझे लगता है एक वॉइस उठाने के लिए बहुत सही प्लेटफॉर्म है।
नेक्स्ट की मैं बात करती हूँ Because मैंने इसको इतना ज़्यादा देखा है ना, लाइक सई केतन राव है ये, ठीक है, तो इसके बारे में मैं जितना बोलूँ शायद उतना कम हो सकता है अगर मैं टिपिकल सीरियल देखने वाले लोगों की बात करूँ, because मेरे घर पे मैं देखती हूँ Sai Ketan Rao is all famous.
ओके। हम्म हम्म
मेरी दादी, मेरी mummy, they all like him.
hmm हम्म
और मेरे ख्याल से उसका जो फैन बेस है ना वो बेसिकली ये टीवी सीरियल से ही आने वाला है, क्योंकि काफ़ी लोग उसे वहीं से फॉलो करते हैं।
हम्म
उसकी एक वो पर्सनालिटी है एकदम Indian guy, dusky थोड़ा सा और बोल्ड, उस टाइप की पर्सनालिटी है उसकी।
हम्म हम्म
I guess वही बाहर आनी चाहिए थोड़ी सी।
लगता है लड़कियां फिर एकदम रज के।
फ्लैट होएंगी।
वंशिका तो यहाँ पे पहले ही जब भी आएगा वोटिंग करने के लिए तो साई केतन राव का पहला वोट वंशिका की तरफ से जा रहा है।
<laughs> हाँ, पहला मेरी साइड से ही जाएगा। <chuckles>
ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। मुनीषा खाटवानी, ये भी सीनियर एक्टर रही हैं और ये भी सुलझी हुई नजर आ रही हैं और अभी सबको फिलहाल नोटिस कर रही हैं। और और अरमान इनको सुलझे लगे, लेकिन पायल और कृतिका इनको ऐसा लगी कि ये कुछ और ही पर्सनालिटी दिखाने की कोशिश कर रही हैं जो वो है नहीं। तो ये इनका ओपिनियन था पायल और कृतिका को लेकर। आगे बढ़ते हैं,
सना मकबूल।
सना मकबूल की जो पास्ट में चीज़ें रही हैं वो डिप्रेशन से गुजरी हैं। आपने देखा ही होगा जब वो मेकअप उतारती हैं तो उनके अपर लिप में यहाँ पे उनके दाग है, जो उन्होंने इसकी स्टोरी बताई। और मुझे लगता है बहुत वंशिका हिम्मत चाहिए होती है इस तरह की घटना और जो दुर्घटना आपके साथ हुई है उसके बारे में खुलकर सामने आकर बात करने के लिए।
ट्रू। हाँ, इनफैक्ट लोग बुली इतना करते हैं नो, उनको शायद उस चीज़ से सबक भी मिलेगा, जो भी करते भी होंगे ना, इन पास्ट भी उसे किया होगा, आज वो कहाँ है, लाइक वो किस प्लेटफॉर्म पे पहुंच गई है ना, उन लोगों को रिग्रेट भी होना चाहिए इस चीज़ को सोच के।
हम्म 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 तो सना मकबूल ने पहले ही दिन बता दिया था, कुछ लोगों ने हंसी भी उनकी उड़ाई, लेकिन सना मकबूल ने उन्हें चुप करवा दिया। उन्होंने बताया था कि कैसे उनके अपर लिप पे डॉग ने बाइट कर दिया था और एक मांस का टुकड़ा निकल गया था और एक लंबे वक्त से वो डिप्रेशन में थी, लेकिन अब उन्होंने कम बैक कर लिया है and I guess she gonna rock it.
हाँ,
जब या लास्ट है सना Sultan Khan.
I wish her all the best. Sultana Khan.
मुझे उनका एपिसोड देखने के बाद ना ऐसा लगता है 4-5 शायरी <laughs> मेरे अंदर घुस जाती है, उर्दू के शब्द मेरे अंदर घुस जाते हैं।
<laughs> उर्दू ना पूरा ऐसे अंदर आ जाता है।
मतलब जो इतलाक, तहजीब, जिस तरह से वो बात कर रही हैं, तो देखने में तो सुनने में तो बहुत ही अच्छा लग रहा है, लेकिन इतनी प्यारी प्यारी चीजें उनके अगल बगल है ना, वो मुझे लगता है कि देर तक नहीं टिकेंगी और उनको अपना थोड़ा रौद्र रूप दिखाना ही पड़ेगा आगे चलकर।
तहजीब। हम्म। हम्म।
और जब इतनी बड़ी जिम्मेदारी मिली है तब तो दिखाना ही बनता है।
मेरे तब तो दिखाना बनता भी है, लेकिन एक चीज मेरे माइंड में जस्ट अभी आई है, do you remember Mahira?
Yes yes,
तो ये उर्दू माहिरा थोड़ा सा कनेक्शन होता हुआ दिख रहा है सना के साथ।
हाँ। तो आगे चलकर जिस तरह से माहिरा का थोड़ा लोगों ने मजाक उड़ाया था, इनका भी मजाक उड़ा सकते हैं, लेकिन अच्छी अभी तक लगी है।
हाँ।
और मैं उनको बोल दूं कि अच्छा करिएगा, क्योंकि अनिल कपूर आपके तो सबसे बड़े फैन हैं, स्टेज में आपकी ही सबसे ज़्यादा तारीफें हुई हैं और फैन बेस बाहर इन्होंने टिकटॉक से शुरू किया, फिर एक अच्छी खासी इन्फ्लुएंसर बन गई हैं, तो इनके अलग ही फैन बेस है, तो वो भी इनको अच्छे जमकर वोट करेंगे।
हाँ।
लेकिन जब अनिल कपूर ने इन्हें जिम्मेदारी दी थी तो उनके आंखों में आंसू आ गए थे लिटरली, और ये बार बार यही पूछती थी कि मुझे क्या जनता के लिए करना है, जनता के लिए करना है तो मैं करूंगी। तो मुझे लगता है जनता के लिए, जनता अगर चाहती है कि आप जीते तो आप जरूर जीते।
एकदम झकास वाला स्टाइल इन्हें दिखाना पड़ेगा, स्पेशली अनिल सर के लिए तो।
बिल्कुल। तो ये थी कल की पूरी अपडेट आपके लिए। आगे क्या होना है वो भी हम आपको बताते रहेंगे। और देखिए जियो सिनेमा में एक और अच्छी चीज़ है कि 24/7 आप देख सकते हैं क्या कुछ एक्टिविटीज बिग बॉस घर के अंदर हो रही है। और एक और चीज बता दूं कि ये सीजन बोरियत से भरा नहीं है, ये एंटरटेनमेंट से भरा हुआ है और आने वाले जो टास्क होंगे वो पहले की तरह नहीं होंगे, वो बहुत ही अलग होने वाले हैं। तो देखना ना भूलिएगा। और हाँ, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा, मेरे और वंशिका की जोड़ी अच्छी लगी, तो हमें कमेंट सेक्शन पर लिखकर जरूर बताइएगा। ऐसे ही हम आते रहेंगे और आपको तमाम अपडेट बिग बॉस की देते रहेंगे। Good bye.
Bye bye.